हलो दोस्तो, स्वागत आप सब बच्चे को अपने चैनल सरकार येट में दोस्तो, अब हम डिस्कस करेंगे बीए प्रवार्मिंग फॉर्ट सेमेश्टर का पॉल साइन्स इंटरनेशनल रिलेशन इसमें हमने हिंदी और इंग्लीज में कुछ important question लिए है जैसे कि आप देख रहे है और उससे पहले चीज आपसे बोलना चाहूंगा अगर आप चैनल पर पहली बार है तो subscribe कर देना ताकि आपको ऐसी वीडियो जो आपको अल्री बाद में भी मिलती रहे है इसमें question number one है कि critically discuss the realist approach यानि कि इसको theory भी आपको आ सकता है realist की theory ठीक है mostly theory पूछते है to international relation जो realist है यानि कि अथार्दबाद तो अंतराष्टे संबंदों में यथार्दबाद उपुमा गुमों का अलोचना वर्रन कीजिए ठीक है तो यथार्दबाद क्या है या ठादबादी क्या है इनके क्या-क्या परमुक विसेस्ताय है और इनके क्या-क्या जो मतलब की इनके part है तीन part है SSS ठीक है तो इसको deep में हम discuss करेंगे topic ही है एक तरीकर देखादा तो यह topic है इसको हम एक deeply video बनाके मैं discuss करूँगा एक और topic है इसमें cold war वो भी discuss करूँगा तो पहला question यह है यह दोस्तो 2017 में 2013 और 2018 और 2016 यह 4 साल में question repeat किया गया है तो आप लोग इसको ध्यान से देख लो एक बार और इसको पढ़ लो ठीक है यह realist की theory भी आपसे पूछ सकता है और आपसे approach भी पूछ सकता है बेसिकली theory पूछता है approach बहुत कम chance से के पूछते हैं नेक्स question है explain the feminist perspective in international relation यानि कि अंतराष्ट्री संबंदों में नारिवादी प्रव्यक्चा जो है उसका वर्नन कीजिए इसके नारिवादी दोस्तों यह भी एक topic है इसके चार पहलू थे ठीक है पहला पहल में इन लोगों ने 19 सदी में start किया था sorry 19 सदी के end में और 20 सदी के starting में start किया था और इनकी जो बहुत सारी demand थी पहली सदी में उन्होंने सिक्षा मांगा दूसरी सदी में इन्होंने अपने जो हग की लड़ाई होती है वह चीज़ मांगा यानि कि अपना अजादी मांगी जो भी नारी थी ठीक है नारी वाद को उपर यह question तो यह भी एक topic है इसको भी एक detail में बना दूँगा मैं इसमें भी questions बहुत ज़्यादा put up होते है यह दोस्तों यह भी तीन साल में लगातार यह question आया है इंटरनेशनल रिलेशन में बी ए पोल साइंस ओनर्स में भी आया है और बी ए प्रामिंग भी यह question दिखाया है ठीक है जो next question है explain the factors which made India and emerging power in the contemporary times यहने दूसरो भारत को जिन कारणों के लिए महतपुन सक्ति का केंद्र मतलब की माना जाता है फिर बनाया जाता है उनका उलेख कीजिए तो पांच कारण है ठीक है पांच कारण आपको गूगल भी मिल जाएगा आपकी book से online उस पर भी आपको मिल जाएगी और इसके बारे में हम बीच बाद में discuss करेंगे deeply तो please subscribe कर दे होगे हम चलते हैं next question की तरफ next question है do you think that the post cold war era has led to multipolar world ठीक है इस पर आपको comment करना है यानि कि आपको अपनी एक राय देनी है क्या आपको लगता है क्या आप समझते है कि सीत यूद ने बहु ध्रिव विस्प को उभरने में मदद की है टिपनी कीजिए यानि कि इस पर आपक important है और cold war एक topic बहुत ज्यादा important है एक अथार्दबाद और एक सीती गुद दोनों बहुत ज्यादा topic important है तो आप लोग इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा ज़रूर क्योंकि यह topic clear होना बहुत जरूरी है क्योंकि यह आगे आपको 5th semester में भी है और आगे आपके six semester में भी इस पर कुछ topics set किया गया है next question चलते हैं critically examine the internal and external factors which influence the making India foreign policy यानि कि भारत में बिदेश नीती देखिए बिदेश नीती भी एक topic है international relation में और यह जो नीती है दोस्तो वो six semester में भी आपको आएगा और यह आपको यह fifth semester में भी है तो दोनों semester में है तो अभी clear करना बह बहुत ज्यादा important है अभी क्या होते कि अभी बहुत ज्यादा night हो रहा है तो मैं इसलिए question ही बना पाया हूं कल हो सकता है तो इनके deeply वीडियो बनाके मैं upload कर दूंगा ठीक है यह वीडियो कल आएगी अज रात में बना रूम है तो यह basically कल आएगी second next question है discuss India's role in non-aligned moment यह एक 15, 16, 17 यह 3-4 साल से बहुत repeat कर रहे है तो यह मैंने इसलिए question को लिया है क्योंकि 3 साल से repeat कर रहा है और इसमें एक और question है what is its relevance today यानि कि आज के time पे इसकी जो भूमिका है वो क्या है तो गुट निर्प्यक्षा अंदोलन के उदभव का विकास में भारत की भूमिका की जो importance है वो भी इसमें पूछा गया है तो यह आपके 6 question ते जो कि बहुत ज्यादा important question है इन 6 में से कोई 2 question आपको दोस्तों मतलब की आएगा सबसे पहले जो मुझे doubt है मतलब 100% में sure हूँ वो है दोस्तो cold war का question क्योंकि cold war का question हर subject हर जो paper है उसमें आप cold war घुसेर देते है पो question ठीक है यह तीन question में मेरे को बहुत ज्यादा doubt है कि यह questions आएंगे ही आएंगे तो please आप लोग इन questions को दिहान से पढ़ लेना और please subscribe कर देना सरकारी डिजल चैनल को ताकि और भी आपके जो आगे है अपडेट आपको मिलते रहें अब मिलेंगे दोस्तों next वीडियो में हैं दोस्तों